तीन दिन सिर्फ एक चुटकी, एक गिलास गरम पानी में मिलाकर पीलो, सो साल तक बुडापा, कमजोरी, एनिंद्रा, ठकान, कमजोर आखें, कैलसियम की कमी, हडियों की कमजोरी, सुगरो, कॉलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा और ये दिल से जुड़ी बिमारियां आपक कभी नहीं होगी, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों, आज की इस वडियो में, हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे, जिसका प्रियोग करके, आप अपने सरीर की हर त्रहें की बीमारी का इलाज कर सकते हैं, और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना रख सकते हैं, दोस्तों, इन डोक्टरों के चक्कर लगाने से हमेशा के लिए बचे रह सकते हैं, क्योंकि इतनी चमतकारी हैं ये ओस्ती, दोस्तों, आज की इस वडियो की जो मुखे समगरी हैं, वो है दोस्तों, हींग, दोस्तों, दरसल हींग में, एंटी बैक्टरियल, anti-inflammatory और anti-viral गुन पाय जाते हैं जो हमारे पूर्ण सरीर के स्वास्थे के लिए बहुत अदिक फाइदेबन है और बीमारियों से हमारे सरीर की रक्सा करता है दोस्तों अगर आपको भोजन या कड़ी में हींग डालना पसंद नहीं है तो आपको एक गिलास गरम पानी में ए दोस्तों इस हींग के सेवन से तीन दिन तक जदी आप इसका सेवन करते हैं तो इसका सबसे बड़ा फाइदा जो सबसे पहले आपको फाइदा मिलेगा वो ये होगा कि इस हींग के पानी को पीने से आपकी पाचन सकती मजबूत होगी दोस्तों हींग के पानी से बोडी में बनने वाली एसिड खतम होती हैं और आपको पेट के बहुत त्रहें के रोगों से छुटकारा मिलता है आपका पाचिनतंतर मस्बूत होता है जिससे आपको कभी पेट के रोगों का सामना नहीं करना पड़ता आपको पेट में गैस, कबज और ये एसिडिटी के समस्या नहीं होती और आप बहुत त्रहें की बिमारियों से बचे रहते हैं दोस्तों यदि आप इस हीं को एक चुटकी हीं को एक गिलास गरम पानी में मिला कर पीते हैं तो इससे आपको डाइबटीज में बहुत आदिका फाइदा मिलता है इससे आपकी जो सुगर की बिमारी है वो हमेशा कंट्रोल में बने रहती हैं क्योंकि ये आपके सुगर के लेवल को कंट्रोल करने का काम करता है जिससे आप हमेशा स्वास्त बने रहते हैं साथ ही ये आपकी जो diabetes के complication होते हैं उन सब से भी आपको बचा कर रखता है दोस्तों यदि आप सिर्फ एक चुटकी हेंग का सेवन हर रोज एक गिलास गरम पानी में मिलाकर करते हैं तो इससे आपके cholesterol की समस्या सही होती हैं दोस्तों यदि आपके सरीर में bad cholesterol बहुत अधिक बड़ा हुआ है और आप अपने इस बड़ी हुए bad cholesterol को सही करना चाहते हैं और इस heart blockage और heart की बीमारी उसे बचना चाहते हैं और दिल को भी मजबूत बनाना चाहते हैं तब दोस्तों ये आपके लिए एक वर्दान की त्रह हैं क्योंकि इससे आपका cholesterol level सही होता है यनि ये cholesterol का इलाज करेगा जिससे कि आपको कभी heart blockage नहीं आएगी नहीं आपको heart attack होगा यनि ये cholesterol का इलाज करेगा heart blockage का इलाज करेगा और heart attack का भी इलाज करेगा और आपके दिल को मजबूत बनाने का काम करेगा मोटापा दोस्तों यदि आपको मोटापा है तब आप यदि सहीं के पानी का सेवन करते हैं तो इससे आपका मेटबलिजम बढ़ता है जिसे सरीर पर अतरिक्त फैट जमान नहीं होता और सरीर का वजन तेजी से घड़ता है दोस्तों इसके लबा हीं सरीर के सभी खराब तत्वों को भी बाहर निकालने का काम करता है आपके संपून खून की सर काम भी करता है जिससे आप कोलوس्टोल की समच्य से बसते हैं दिल की बीमारियों से बसते हैं और आपके चेहरे पर भी गलो आजाता है आपका जिससे की आपकी उम्मर बढ़ने की परकीरह रुख जाती है जिससे की आपको जल्दी से बुरापा नहीं आता आपका चेहरा 70 सा की उमर में भी 25 जैसा दिखाई देता है दोस्तो यदि आपके सरीर में कमजोरी है तो कमजोरी कभी ये एक रामबान इलाज है और आपके सरीर की कमजोरी को बिलकुल जड़ से खतम करता है दोस्तो यदि आपको एनिंद्रा की समझ्य है और आप इस एनिंद्रा की बीमारी का इलाज करना चाहते हैं. क्योंकि, दोस्तोओ, हमारी शरीर के 1500 तरहें की बिमारियों का कान बंती है. क्योंकि यदि हम प्रोपर नीद नहीं लेंगे, तो इस से हमारी शरीर में बड़ी-बड़ी बिमारियां जनम ले लेती हैं. जैसे सुगर रोग आदी. तो दोस्तो आपको इस एनिंद्रा की बिमारी का समय पर इलाज करना बहुत अधिक जरूरी है और दोस्तो ये हींग का पानी आपकी इस एनिंद्रा की बिमारी को बिलकुल जड़ से खतम करता है बस आपने क्या करना है कि एनिंद्रा के लिए आपने इसका सेवन रात को सोते समय करना है और दोस्तो यदि आप रात को सोते समय इसका सेवन करेंगे तब आपको अच्छी नीद आएगी और आपकी ये समस्या बिलकूल सही हो जाएगी दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है और आप अपनी आँखों की रोजनी को बढ़ाना चाहते हैं दोस्तो तब भी ये हींग का पानी आपके लिए एक करामबान ओस्ति की तरह काम करता है और आपकी इस आँखों की रोजनी को बढ़ाने का काम करता है आँखों से चस्मे को हटाने का काम करता है दोस्तो यदि आप पूरा दिन थका थका सा फिल करते ही या आपको पूरा दिन थकावट रहती है तब दोस्तों आपको इस हींग के पानी का हारू सुबेग खाली प्यट बासी मूँ सेवन करना चाहिए और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप पहले से जाता एक्टिव फिल करेंगे और जो आप ये पूरा दिन थका थका सब फिल करते थे आपको ये समस्या बिलकुल नहीं आएगी दोस्तों यदि आपके स्रीर में कैल्सियम की कमी है या आप अपनी हाडियों को मजबूत करना चाहते हैं दोस्तों तब भी हीं का पानी आपके लिए एक रामबान ओसती है क्योंकि हीं के पानी के सेवन से आपके स्रीर की कैल्सियम की कमी पूरी होती है और आपके स्रीर की हाडिया मजबूत होती है दोस्तो इसके इलावा इस पानी को पीने से सांस के रोगों का भी इलाज होता है आप सांस के रोगों का भी इलाज कर सकते हैं इतना चमतकारी है इस हींग का पानी और दोस्तो यदि आप हर रोज इस हींग के पानी का सेवन करते हैं तब आप 100 साल तक बिलकुल निरोगी जीवन जीएंगे क्योंकि इससे आपके स्रीर की इम्मून पावर रोगों से लड़ने की सकती बहुत अधिक बढ़ जाएगी और दोस्तों यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके स्रीर में रोगों से लड़ने की सकती वहां से भी आप इसको बाई कर सकते हैं अब जानते हैं हींग के पानी को तयार करने की विदी दोस्तों हींग के पानी को तयार करना बहुत अधिक आसान है आपने क्या करना है एक ग्रास गरम पानी लेना है और उसमें एक चुटकी से लेकर आप आदा छोटे चमज तक हींका पावडर मिला सकते हैं और हर रोज सुबह खाली पेटाविस को पी लीजी दोस्तो ये हो गई आपकी ओस्ती जो आपके पूरे सरीर को बिलकुल निरोगी बना देगी तो दोस्तो देर किस बात की हैं आप भी आज से ही इस नुस्खे का परियोग शुरू करतीजी और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीजी हर त्रहें की बीमारी से अपने सरीर को बचा दीजी तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वली वडियो की नोटिपकेशन आते रहे धन्यवा दोस्तो